क्या डिफरेंसेस है। DUE TO और OWING TO सबसे ज्यादा बैफल कर रहा है सारे स्टूडेंट्स को, तो आज इसको क्लियर कर लेते हैं। एक सिंपल सा चीज मैं बोलूँगा और उसमें आपको समझ में आ जाएगा। DUE TO और OWING TO दोनों का यूज होता है कारण और परिणाम के बीच में, मतलब कि एक कारण और एक परिणाम को बताने का काम करता है। सिंपल सा चीज है, उसको समझ लो। पहले कारण बाद में परिणाम तो DUE TO, पहले परिणाम बाद में कारण तो OWING TO, पहले कॉज बाद में रिजल्ट DUE TO, पहले रिजल्ट बाद में कॉज तो OWING TO. सिंपल। मतलब क्या है, मैं हिंदी बोल रहा हूं, आपको समझ में आ जाएगा कि मैं स्कूल नहीं जा सका बारिश की वजह से, बारिश के कारण, ठीक है ना, रेन के कारण। तो अब कारण क्या है, तो पहले मुझे कारण बोलना है, ठीक है, परिणाम नहीं बोलना है कि मैं इसकी वजह से नहीं जा सका। मैं बोल रहा हूं कि बारिश की वजह से, बारिश के कारण, रेन के कारण मैं स्कूल नहीं जा सका। तो मैं स्कूल नहीं जा सका, यह परिणाम है। सिंपल सा। पहले क्या बोल रहे हैं, कारण। तो पहले कारण बोलना है तो DUE TO लगा दो, DUE TO heavy rain I couldn't go to school, ठीक है। और अगर पहले बोलना है I couldn't go to school, पहले परिणाम बोलना है, पहले रिजल्ट बोलना है, बाद में कारण, तो OWING TO लगाओ, I couldn't go to school OWING TO heavy rain. Simple है। आइए इस चीज को हम लोग देख लेते हैं। यहाँ पर मैंने आप लोगों को हिंदी दे दिया है, OWING TO के कारण और, अ, DUE TO के कारण एंड OWING TO कारण से, दोनों आगे में नाउन को फॉलो करते हैं, दोनों ही, ठीक है। अब यहाँ पे मैंने आपको दे रखा कि DUE TO कारण और OWING TO से पहले परिणाम, मतलब कि अगर हम यहाँ पे DUE TO बोला है और उसके बाद कारण बोला है तो उसके बाद क्या आएगा, परिणाम आएगा, ठीक है, परिणाम। और अगर मैंने OWING TO बोला है और पहले मैंने परिणाम लगा दिया है तो यहाँ पे कारण आएगा, मतलब कि कॉज। तो क्या है भाई, एक सिचुएशन भी होता है, अगर सिचुएशन हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है। तो सिचुएशन अगर दिया हुआ है तो आप देख रहे हैं, उसके बाद क्या है, DUE TO का यूज करेंगे, यहाँ पर DUE TO का यूज करेंगे, उसके बाद कारण एंड परिणाम, यहाँ पर रिजल्ट आ जाएगा। यहाँ भी वही है सिचुएशन, लेकिन पहले क्या है रिजल्ट और बाद में क्या है कारण, और बीच में क्या आया है OWING TO। तो थोड़ा देख लीजिए कि जब सेंटेंस में DUE TO का यूज हो रहा है ना, तो DUE TO उस कारण से पहले आएगा, मतलब कि कारण से पहले, मतलब कि सेंटेंस ही स्टार्ट हो सकता है। मैं बोलूं कि DUE TO, यहाँ पे अगर मैं सिचुएशन ना दूं तो DUE TO, uh, heavy rain, heavy rain I couldn't go to school, I couldn't go to school, ठीक है, यहाँ पे मैंने दे रखा। तो DUE TO heavy rain I couldn't go to school, ये हेवी रेन क्या है, ये हेवी रेन कारण है और ना जा सका ये हमारा परि-, परिणाम है, ये रिजल्ट है। तो अगर मुझे रिजल्ट को पहले बोलना है तो मैं क्या लिखूँगा, I couldn't go to school. अब यह मैं क्या रखूँ, क्या मैं यहाँ पे दे सकता हूँ DUE TO, क्या मैं यहाँ पे DUE TO दे सकता हूँ? बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि पहले आपने परिणाम बोल दिया है, तो अब पहले परिणाम बाद में कारण है, तो यहाँ पे हम OWING TO को यूज करेंगे, OWING TO हेवी रेन। इसी चीजों को मैंने यहाँ पे लिख करके भी दे दिया है, आप इसको देख सकते हैं क्या लिखा हुआ है कि भाई सबसे पहला क्या है, सिचुएशन। चलो सिचुएशन कुछ भी दे देते हैं, यहाँ पे DUE TO है, उसके बाद कारण है, cause and then after result. तो अनएम्प्लॉयमेंट, अनएम्प्लॉयमेंट एक सिचुएशन है, कारण क्या था, तो ऑटोमेशन कारण है, इतनी ज्यादा मशीन बन रही है जिसकी वजह से अनएम्प्लॉयमेंट हो रहा है। अब उसके बाद उसका परिणाम क्या होगा, विल ग्रो स्टीडली, राइट। ये आपका परिणाम, ये रिजल्ट। अगर हम इधर बात करते हैं तो दे रहा है हिज रीडिंग वाज हेजिटेंट, ये क्या है, ये रिजल्ट है। हमने उसके सिचुएशन रहे या ना रहे doesn't matter. His reading was hesitant, कारण क्या है, तो OWING TO स्टैमर, मतलब कि वो हिचकिचाता है। कारण क्या है, वो हकला, मतलब कि वो हेजिटेंट होता है। कारण क्या है कि वो हकलाता है। तो ये कारण अगर आपको बाद में बोलना है तो OWING TO को लगाएँ, और कारण अगर पहले बोलना है तो DUE TO को लगाएँ। That is as simple as you can think. यहाँ पर एक और एग्जाम्पल देख सकते हैं, गेम कैंसिल, ये आपका सिचुएशन है, DUE TO रेन ये आपका कारण है। अब इसका परिणाम क्या होगा, विल रिज्यूम टुमारो। इसी चीज को हम यहाँ पे देख सकते हैं, game cancel today OWING TO rain, यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ रेन क्या है, आपको एक कारण बता दिया गया है, और उसका पहले से क्या रिजल्ट है कि गेम कैंसिल टुडे, आज कैंसिल हो गया है, वजह क्या था, तो बारिश वजह थी। तो इट्स वेरी सिंपल, नीचे में भी मैंने दे रखा है, in other words using DUE TO versus OWING TO gives a picture in opposite directions. DUE TO is cause, then result, and OWING TO is result, then cause. तो you can easily understand कि इसको कहाँ पे यूज करना है और कैसे यूज करना है। DUE TO को पहले यूज करेंगे, DUE TO कारण, then result, right ना, DUE TO cause, then result, पहले result, then OWING TO, and then after cause. I hope you understand. मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट कॉन्सेप्ट पे। Have a nice day. Thank you very much.